और वहाँ तक फिर अपने को जाना है। Welcome my YouTube channel vlogs Rahul पे एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत है एक नए वीडियो में। और आज हूँ मैं लक्ष्मण झूला देखने के लिए आया हूँ रायपुर का। और यहाँ आसपास में बहुत से मंदिर हैं जो मैं आपको थोड़ा थोड़ा करके दिखलाऊंगा ताकि आप घर बैठे दर्शन भी कर पाएँ। और आने का जो है आप महादेव घाट आपको हाईवे पे मिल जाएगा, महादेव घाट का बोर्ड। वहाँ से आपको सीधे सीधे कम से कम नहीं तो 3 से 4 किलोमीटर अंदर आना है। और वहाँ किसी से पूछिएगा महादेव घाट के अंदर जब आते हो तो कि लक्ष्मण झूला कहाँ है, तो आपको बस सीधा ही सीधा चलना है और इजीली आपको मिल जाएंगे। तो चलिए पहले दर्शन करते हैं, उसके बाद फिर लक्ष्मण झूला का लुत्फ़ उठाते हैं। वहाँ पे आप गाड़ी पार्किंग करते हैं, वहाँ पे बहुत खूबसूरत से यहाँ पे मंदिर है। तो चलिए माता का दर्शन करते हैं। मांग सकते हो जो भी आपको मनोकामना है। तो जय माँ काली। तो ये मेन मंदिर है, तो यहाँ भी दर्शन कर लेते हैं और आप लोगों को दिखलाते हैं। ये देखिए नंदी महाराज जी हैं और ये है जय हटेश्वर नाथ मंदिर। तो यहाँ पे विराजमान है जय हटेश्वर नाथ। दर्शन कीजिए घर बैठे और जो भी मनोकामना है आप बिल्कुल मांग सकते हो। तो आपको ये वीडियो कैसा लग रहा है, अच्छा लग रहा है तो एक लाइक तो कर दीजिए। चलो चलिए चलते हैं लक्ष्मण झूला देखते हैं, क्योंकि उसी के लिए मैं आया हूँ और मुझे नहीं पता था कि यहाँ पे इतने सारे मंदिर बने हुए हैं। तो ये जो देख पा रहे हैं यही है लक्ष्मण झूला। तो चलिए चलते हैं और देखते हैं लक्ष्मण झूला। अभी लाइटिंग बहुत अच्छा खासा हो गया है। यहाँ से है एंट्री और इस तरफ से अपने को चलना है। ये देखिए सब जा रहे हैं। लीजिए आपको यहाँ से चल के आना है और सीधा आपको इस साइड से चलना है। तो फर्स्ट टाइम है मेरा ये लक्ष्मण झूला, आप लोगों को भी दिखलाता हूँ। लाइटिंग तो औसम लग रहा है। यहाँ से चालू है लक्ष्मण झूला और ये देखिए कई लोग आ रहे हैं घूम के, कई लोग घूमने जा रहे हैं। तो अपन भी जा रहे हैं घूमने के लिए। तो चलिए एंजॉय करते हुए चलते हैं लक्ष्मण झूला।
चौड़ाई 3.25 मीटर, और ऊंचाई 30 मीटर है।
तो ये जो नदी आपको दिख रही है ये है खारून नदी और इसी के ऊपर पूरा लक्ष्मण झूला बनाया गया है, ये देखिए।
उद्यान परिसर में लगे विभिन्न प्रतिमाओं और पेड़ पौधों को
तो चलिए आगे और चलते हैं।
परिसर उपलब्ध है।
ये देखिए बहुत खूबसूरत बनाया भाई।
आगंतुकों के लिए सभी बुनियादी सुविधाएं जैसे कि साबुन,
और ये थोड़ा सा मतलब कि हिलता है, और ये कितना हिलता है वो देखने वाली बात है। तो ये चलने पे थोड़ा सा हिलता है, इसीलिए शायद इसको लक्ष्मण झूला बोलते हैं, क्योंकि जब आप चलोगे तो आपको ऐसा लगेगा कि ये थोड़ा सा हिल रहा है और झूले जैसा फीलिंग आती है, तो शायद इसीलिए इसको लक्ष्मण झूला बोलते हैं। तो पानी की जो धारें हैं बहुत ज़्यादा हैं यहाँ पे, और इसी के ऊपर पूरा लक्ष्मण झूला बनाया गया है। और ये झूला जो लोग जब चल रहे हैं ना तो ये झूला पूरा हिल जा रहा है मालूम। और आपको जो इसको थोड़ा बहुत डर लगता होगा तो उनको तो डर लगेगा ही लगेगा। और इसकी जो बनावट है पूरा ये देख पा रहे हैं, पूरा केबल के थ्रू बनाया गया है। ये पूरा केबल है, ये देखिए
लक्ष्मण झूले में आगमन के लिए एक दिशा में एक
पूरा केबल है यहाँ पे। नीचे आपको दिखलाता हूँ। तो नीचे में ये लाइटिंग है और नीचे में भी केबल है। किसी भी प्रकार का इसमें जैसे कि बड़े बड़े जो स्तंभ खंबे होते हैं उस तरह के इसमें नहीं दिया गया है। पूरा केबल के थ्रू ये लक्ष्मण झूला बनाया गया है, जो बहुत ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है।
आगंतुकों के लिए सभी बुनियादी सुविधाएं जैसे कि साबुन,
ये आगे और देखते हैं क्या है।
उद्यान की खुलने का समय सुबह 5:30 से 9:30 है।
यहाँ पे मैं सुना हूँ कि यहाँ पे पार्क वगैरह भी है, तो उसको भी अपन देखते हैं। तो यहाँ पे बहुत अच्छा गार्डन बनाया गया है, तो उसको भी अपन देख लेते हैं। वहाँ पे नज़र आ रहा है शंकर भगवान जी। तो इस साइड में है गार्डन। यहाँ से प्रवेश द्वार और खोलने और बनने होने का समय है 5:30 से 8:30 तक और 3 बजे से शाम के 7 बजे तक है। जो टिकट है ये निःशुल्क टिकट है। तो गार्डन के एंजॉय करते हैं अपन। ये देखिए कितना खूबसूरत से लाइटिंग किया गया है और 7 बजे ये बंद हो जाता है, तो अपने तो को थोड़ा लेट हो गया तो थोड़ा जल्दी जल्दी अपने को कवर करना है। गार्डनिंग देखो यार एक तरफा है। देखिए यहाँ पे शंख है, तो चलिए आगे और देखते हैं। यहाँ भी शंख है, बड़े बड़े शंख है दो ठोक। समय कम होने की वजह से अपने को थोड़ा सा जल्दी शूट करना होगा। बहुत अच्छा बनाया गया ये देखिए, सब इंजॉय कर रहे हैं और यहाँ पे पानी भी गिर रहा है।
ये देखिए कितना खूबसूरत बनाया गया है। तो ये देखिए पानी यहाँ से गिर रहा है और रियल में लग रहा है ये। तो ये देखिए थोड़ा सा अंधेरा हो जा रहा है, लेकिन बहुत खूबसूरत है ये। लाइटिंग देखिए आप, लाइटिंग बहुत खूबसूरत किया गया यहाँ पे, ये देखिए। और मुझे तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगा बनाया गया और लाइटिंग जो किया गया है बहुत ज़्यादा खूबसूरत है। और आगे बढ़ते हैं और देखते हैं। तो ये देखिए लक्ष्मण झूला कितना खूबसूरत लग रहा है और लाइटिंग देखिए बहुत। और यहीं से अपन लोग चल के आए हुए हैं, तो एक तरफा है यहाँ का माहौल और यहाँ की जो सजावटें हैं बहुत ज़्यादा खूबसूरत है। ये देखिए सब अभी भी आ ही रहे हैं और ये 7 बजे बंद हो जाता है।
प्रत्येक मंगलवार को उद्यान बंद रहता है।
यहाँ पे है मुफ्त कुबंद और कितना अच्छा सजाया गया है।
पुनः पधारें। धन्यवाद।
ये देखिए लालटेन पकड़े हुए हैं चूहे लोग। ये देखिए।
महादेव घाट स्थित खारून नदी तट पर
और यहाँ पे अच्छी बात यह है कि यहाँ पे सुलभ शौचालय भी है, तो जिसको हल्का होना है तो इजीली हो सकता है। और ये लाइटिंग देखिए बॉस, क्या खूबसूरत लाइटिंग किया गया है भाई लक्ष्मण झूला पे।
सरकारी संपत्ति आपकी संपत्ति है, इसकी रक्षा।
आगे और बढ़ के देखते हैं और आगे में है क्या।
वृद्धजनों के लिए व्हील चेयर उपलब्ध है। आगंतुकों के
और यहाँ पे जो पेड़ पौधे लगाए हैं बहुत खूबसूरत खूबसूरत लगाए हैं, ऊपर से लाइटिंग जो चांद चांद लगा दे रहे हैं भाई। और ये कुछ यूनिक लग रहा है, ये देखिए। और इसमें भी लाइटिंग है, कुछ जल रहा है कुछ नहीं जल रहा है। देखिए हाँ, क्या लिखा गया है, गोल्फ कार्ट वे। तो ये देखिए यहाँ पे एक्सरसाइज करने के लिए लगाया भी गया है, तो अच्छी बात है भाई, बहुत अच्छा बनाया गया है। ये इसके अंदर भी अपन देख लेते हैं क्या बना है। अच्छा ये तो कैंटीन है, तो जिसको जो कुछ भी खाना पीना है तो कैंटीन में खा पी सकते हो। सब यहाँ पे शूट भी कर रहे हैं अपने अपने फ़ोटो। यहाँ पे वही समोसे बड़ा, ये देखिए जैसे मैं बता रहा था स्पोर्ट्स लगे हुए हैं जिसको एक्सरसाइज वगैरह करना है।
ये देखिए, तो बच्चे लोगों के लिए यहाँ पे बहुत अच्छा बनाया गया है, ये देखिए। और अभी रात हो गया है और ये भी कुछ घुमाने का है, क्या है पता नहीं। तो यहाँ पे एक्सरसाइज करने के लिए ये देखिए बहुत अच्छे से बनाया गया है, जो भी एक्सरसाइज करना हो तो आप इजीली आप कर सकते हो यहाँ पे। तो एक बारी फिर देख लीजिए लक्ष्मण झूला को, और वहाँ तक फिर अपने को जाना है। तो यहाँ पे 7 बज गया करके यहाँ पे सबको आने की, बाहर जाने के लिए बोल रहे हैं, तो अब बाहर जा रहे हैं। और जाते जाते एक बार फिर से आप लोगों को मैं दिखला देता हूँ लक्ष्मण झूला। बहुत अच्छा जगह है, आप भी आइए, घूमिए, इंजॉय कीजिए। और टाइमिंग मैंने आपको बतला दिया है, आपको नहीं पता तो मैं आपको फिर से बतला देता हूँ। सुबह ये 6 से 8 खुलता है, शाम को 3 से 7। भाई बहुत सही जगह है, आप भी आइए और बिल्कुल घूमिए लक्ष्मण झूला। ये देखिए लाइटिंग बहुत ज़ोरदार है यहाँ पे, और पार्क में आपको दिखलाए हूँ, तो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना। चलो एक बारी और देख लेते हैं। और अभी भी लोग आ रहे हैं, उनको लोगों को नहीं पता है, तो प्लीज़ अब मत आइए। 7 बजे के बाद यहाँ पे एंट्री नहीं है। एक बारी फिर देख लीजिए, बहुत खूबसूरत बनाया, वाकई में तारीफ़ के लायक ही है। बोटिंग में करता लेकिन टाइम ऑलमोस्ट हो चुका था, इस वजह से मैं नहीं किया बोटिंग वगैरह। ये देखिए मैं नीचे आ गया हूँ, और आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। अगर आप दोपहर को देखना चाहते हो इस वीडियो को, क्योंकि अभी नाइट हो जाने की वजह से अच्छे से नहीं दिखला पाया हूँ मुझे पता है, लेकिन अगर आप कमेंट करेंगे तो मैं एक बार फिर से आऊँगा और आप लोगों के लिए अच्छा से बनाने की कोशिश करूँगा। तो जय जवाहर, जय छत्तीसगढ़।